जय हिंद दोस्तों, आज मैं आपको एग्रीकल्चर कंपटीशन से रिलेटेड 25 धमाकेदार क्वेश्चन entomology के बताने जा रहा हूँ। और ये क्वेश्चन आपके JRF, SRF, BHU और UPCATET और जो भी जॉब के लिए एग्जाम होते हैं उनके लिए ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये entomology के 25 बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आप देखिए, आप पहला क्वेश्चन ये देखिए, ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, the connecting link between Annelida and Arthropoda. Annelida और आर्थ्रोपोडा के बीच जोड़ने वाली कड़ी है। एनिलिडा जिसमें केचुआ आता है और आर्थ्रोपोडा जिसमें इंसेक्ट आते हैं और, और भी चीजें, कीड़े मकोड़े आते हैं, उनसे उनको उन दोनों को बीच की जो कड़ी है, जोड़ने वाली जो बीच की कड़ी है, यानी इसमें कुछ करेक्टर एनिलिडा के पाए जाएँगे और कुछ करेक्टर आर्थ्रोपोडा के पाए जाएँगे। तो वो क्या है, ये रहे आपके ऑप्शन। तो पहला क्या है, थाइसान्यूरा। पहला ऑप्शन आपका क्या है, थाइसान्यूरा। फिर दूसरा ऑप्शन क्या है, पेरीपेटस। तीसरा ऑप्शन है आपका जैपिगिडी और चौथा ऑप्शन है आपका नॉन ऑफ दीज। तो आप बताइए इसमें कौन सा ऑप्शन आप मारेंगे। तो इसमें जो है ऑप्शन आपका पेरीपेटस इज करेक्ट ऑप्शन, और ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है। नेक्स्ट, ये हमारा अगला क्वेश्चन है, which of the following not insect. अब ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि इनमें से कौन सा इंसेक्ट नहीं है। ये आपके ऑप्शन दिए हुए हैं, ये पूछ लेता है कि कौन सा इंसेक्ट है और कौन सा इंसेक्ट नहीं है। तो आप देखिए, पहला ऑप्शन क्या है आपका, माइट, दूसरा फ्लीस और तीसरा है बॉडी लॉस और चौथा ऑप्शन आपका है मिलीबग। माइट, पिस्सू, शरीर की जूं और मिलीबग, ये आपके ऑप्शन है। तो इन ऑप्शन में आपको बताना है कि कौन सा इंसेक्ट नहीं है। तो माइट ये जो है ये आपका इंसेक्ट नहीं है, क्योंकि ये अरेक्निडा क्लास से बिलोंग करता है। किस क्लास से बिलोंग करता है? ये अरेक्निडा क्लास से बिलोंग करता है। बाकी सब इंसेक्टा से बिलोंग करते हैं। ये जो तीन हैं ये तीनों इंसेक्टा क्लास से बिलोंग करते हैं। तो आपका करेक्ट ऑप्शन क्या हो गया, माइट। ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, which of the following not social insect. देखिए कितने मजेदार और धमाकेदार क्वेश्चन है ये। यही क्वेश्चन आपके कंपटीशन में पूछे जाते हैं। तो इसमें आपको बताना है कि इसमें से कौन सोशल इंसेक्ट नहीं है।
तो आप देखिए, पहला टर्माइट, दूसरा आंट, तीसरा एफिड और हनीबी। ये हैं आपके ऑप्शन। दीमक, चींटी, माहू और मधुमक्खी, ये है चार ऑप्शन। अब चार में आपको एक मारना है, इनमें से आपको बताना है कि कौन एक सोशल इंसेक्ट नहीं है। तो आप देखिए टर्माइट, ये भी एक सोशल इंसेक्ट है, सोशल बिहेवियर करता है। आंट भी है, हनी भी है, ये भी एक सामाजिक कीट है। एफिड जो है ये सामाजिक कीट नहीं है, माहू आपका सामाजिक कीट नहीं है। फिर अगला monophagous insect of mango. Mango का आपको बताना है कि इसमें कौन सा मोनोफैगस इंसेक्ट है। मोनोफैगस इंसेक्ट वो इंसेक्ट होते हैं जो एक ही प्लांट पर लगते हैं। जैसे मैंगो पर अगर जो वो इंसेक्ट कॉज करता है या उसमें हानि पहुंचाता है तो सिर्फ मैंगो को ही हानि पहुंचाएगा, बाकी किसी भी प्लांट को वो हानि नहीं पहुंचाएगा। जैसे कि आपका गोवा हुआ, पपाया हुआ, इन सब प्लांट में ये इंसेक्ट नहीं कॉज करेगा। तो ये सिर्फ मैंगो में ही जो कीट लगता हो, जो मैंगो को ही हानि पहुंचाता हो, ऐसा इंसेक्ट आपको बताना है। तो ये है आपके ऑप्शन। पहला ऑप्शन क्या है? मैंगो हॉपर। दूसरा ऑप्शन क्या है? मैंगो मिलीबग। तीसरा ऑप्शन है आपका बार्क ईटिंग कैटरपिलर और चौथा ऑप्शन है आपका मैंगो नट वीविल। तो आपको ये बताना है मैंगो हॉपर जो है वो मोनोफैगस नहीं है, हॉपर सब में लगते हैं। मैंगो मिलीबग ये भी एक नहीं है, और बार्क ईटिंग कैटरपिलर ये जो छाल को खाता है ये भी नहीं है। तो इनमें से ऑप्शन आपका कौन हो गया? मैंगो नट वीविल। ये इसके स्टोन में लगता है, जो मैंगो की आपकी आम की गुठली होती है, अंदर का स्टोन होता है, उसमें जाके ये लगता है। ये मैंगो का मोनोफैगस इंसेक्ट है और बहुत ज्यादा एग्जामों में पूछा जाने वाला ये क्वेश्चन है। तो अगला क्वेश्चन कौन सा है? Crab belong to which class of Arthropoda. केकड़ा आर्थ्रोपोडा के कौन से वर्ग से बिलोंग करता है? तो ये तो आपको पता होना चाहिए कि किस क्लास से बिलोंग करता है, क्योंकि हमने आपको पहले अपने फर्स्ट वीडियो में ये बताया था। हमने आपको आर्थ्रोपोडा के सेवन क्लास बताए थे और उनके एग्जाम्पल भी बताए थे। तो अरेक्निडा, इसमें क्या आते हैं? इसमें माइट आते हैं, टिक्स आते हैं और स्पाइडर आते हैं, स्कॉर्पियन आते हैं, ये हम बताए। ऑन्कोफोरा, इसमें क्या आता है? पेरिपेटस आता है। क्रस्टेसिया, इसमें आता है आपका क्रैब और प्रॉन, ये आते हैं इसमें। फिर डिप्लोपोडा, इसमें डिप्लूरान आते हैं। तो ये करेक्ट ऑप्शन आपका क्या है? सी नंबर, क्रस्टेसिया से क्रैब बिलोंग करता है। नेक्स्ट, ये the order having maximum number of insect, वो कौन सा ऑर्डर है जिसमें मैक्सिमम नंबर यानी कि ज्यादा, सबसे ज्यादा इंसेक्ट पाए जाते हैं, सबसे ज्यादा कीड़े पाए जाते हैं। आपके 29 ऑर्डर हैं, 29 ऑर्डर में से सबसे ज्यादा किसमें इंसेक्ट पाए जाते हैं, किस ऑर्डर में पाए जाते हैं? तो देखो कीटों की अधिक संख्या वाला गण है, तो अब का ऑप्शन क्या होगा? सी नंबर सही होगा। कोलियोप्टेरा में सबसे ज्यादा इंसेक्ट पाए जाते हैं, सब, सब, सबसे बड़ा ऑर्डर कौन सा है? वो कोलियोप्टेरा है आपका। ठीक, ये रहा आपका। अब ये देखिए, ये क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है, मैं आपको पूरे क्वेश्चन के आंसर और उनसे रिलेटेड जानकारी दूंगा। एक क्वेश्चन में से आप दो या तीन क्वेश्चन बना सकते हैं। ये देखिए, common name of Periplaneta americana. अब पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना का कॉमन नेम, ये किसका साइंटिफिक नेम है, ऐसे भी आप कह सकते हैं कि ये किसका साइंटिफिक नेम है। तो ये आप आपको बताना है कि ये किसका साइंटिफिक नेम है। अब इसी तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये कॉकरोच का है, किसका है? कॉकरोच का। आप ये पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना साइंटिफिक नेम है। उसके बाद में ग्रास हॉपर का क्या, क्या साइंटिफिक नेम है? हीरोग्लाइफस बनियाइन। और टर्माइट का क्या है? ओडेंटोटर्मस ओबेसिस। तो ये देखिए, अगर जो पूछ लिया जाता है ऐसे कि ओडेंटोटर्मस ओबेसिस ये किसका साइंटिफिक नेम है, तो आपको बताना होता है टर्माइट का है। फिलहाल तो इसका ऑप्शन कॉकरोच सही है। अगला, who wrote the famous book of fungi and plant disease. अब ये देखिए आप, फंजाई एंड प्लांट डिजीज ये किताब किसने लिखी है? ये जो आपकी प्रसिद्ध पुस्तक फंजाई एंड प्लांट डिजीज है, ये किस साइंटिस्ट ने लिखी है? तो आपको ये बताना रहेगा। अब आपको पता होगा अगर जो कि किस साइंटिस्ट ने लिखी है, बुकें पता होंगी तो आप बता देंगे। तो ये किसने लिखी है? ये लिखी है आपकी बीबी मुंडकर ने।
किस साइंटिस्ट ने लिखी है? बीबी मुंडकर ने लिखी है। क्योंकि ईजे बटलर जो हैं, इनकी बुक का नाम है fungi and fungi disease in plant है। क्या है इनकी बुक का नाम? फंजाई डिजीज इन प्लांट है। लीनियस की तो आप बुक का नाम जानते होंगे, सिस्टमा नेचुरली। तो इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं, आपको उससे रिलेटेड सारी जानकारी देंगे। Father of mycology in India, Bharat में माइकोलॉजी के जनक कहे जाते हैं, ये है आपका क्वेश्चन। और ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है JRF में और भी अदर कंपिटेटिव एग्जाम में। तो पहला क्या है? पीए मिसेली, दूसरा ऑप्शन है आपका एंटोन दी बेरी, और तीसरा ऑप्शन है आपका टीजे बरिल, और चौथा ऑप्शन है आपका ईजे बटलर। तो इसका वैसे तो ऑप्शन क्या होगा आपका, सही करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? EJ Butler. EJ Butler correct है। भारत में अगर जो माइकोलॉजी के पिता कहे जाते हैं वो ईजे बटलर कहे जाते हैं। माइकोलॉजी में फंजाई का अध्ययन करते हैं, कवक का अध्ययन माइकोलॉजी कहलाता है। वर्ल्ड में, वर्ल्ड में आपके कहे जाते हैं पीए मिसेली, ये ऑल वर्ल्ड के हो गए, और मॉडर्न माइकोलॉजी के पिता एंटोन दी बेरी कहे जाते हैं। और ये जो ऑप्शन है आपका टीजे बरिल, इन्होंने किसकी, फायर ब्लाइट ऑफ पियर जो है वो डिजीज की इन्होंने खोज की थी। अगला कौन सा है? Athalia lugens proxima is a pest of which crop. ये पूछ रहा है कि एथेलिया लूजेंस प्रोक्सिमा जो है वो किस क्रॉप का पेस्ट है या किस क्रॉप का इंसेक्ट है। तो आप बताएँगे कि किस क्रॉप का है, तो वीट का है कि पैडी है कि सोरगम है कि मस्टर्ड है। तो हमने आपको मस्टर्ड क्रॉप पढ़ाई थी, उसी में बताया था ये किसका पेस्ट है, मस्टर्ड का है, एथेलिया लूजेंस प्रोक्सिमा। इसका ऑर्डर क्या है, हाइमेनोप्टेरा ऑर्डर है। हाइमेनोप्टेरा का यही एक ऐसा इंसेक्ट है जो बेनिफिशियल नहीं है, ये हानिकारक है। अगला, vector of chilli mosaic. Vector से हर साल सभी एग्जाम में एक या दो क्वेश्चन हमेशा पूछ लिया जाता है, तो आपको बताना होगा कि vector of chilli mosaic, chilli mosaic में कौन सा वेक्टर है। तो इसका वैसे क्या वेक्टर है, कौन फैलाता है चिली मोज़ेक वायरस को, तो वो है बेमेसिया टवेसाई, ये इसका है। पेंटालोनिया नाइग्रोनर्वोसा, ये बंची टॉप ऑफ बनाना, किसमें, बंची टॉप ऑफ बनाना को फैलाता है। और ये एफिस क्रैकिवोरा बहुत सारे बीमारियों को, वायरस को बहुत सारी क्रॉप में फैलाता है। लेकिन बेमेसिया टवेसाई जो है वो वेक्टर ऑफ चिली मोज़ेक उसको फैलाता है। और एक चिली से पूछा जाता है लीफ कर्ल ऑफ चिली, तो लीफ कर्ल को कौन फैलाता है, वो है थ्रिप्स आपकी। थ्रिप्स जो है वो लीफ कर्ल को करती है। Which of the following is considered as the international insect pest, ना इंटरनेशनल पेस्ट ये। अब ये आपसे पूछा जा रहा है कि इंटरनेशनल पेस्ट कौन सा है, तो आपको ये बताना रहेगा कि इंटरनेशनल पेस्ट कौन सा है, तो वो है लोकस्ट। लोकस्ट को इंटरनेशनल पेस्ट माना गया है, ठीक है। अब ये देखिए कि नेशनल पेस्ट किसे कहते हैं। नेशनल पेस्ट आप वाइट ग्रब, वाइट ग्रब को आप नेशनल पेस्ट कह सकते हैं, कह, इसको कहते हैं। क्यों? क्योंकि ये, और इसकी वाइट ग्रब की क्या है कि वन ईयर लाइफ साइकिल होती है, और इसका साइंटिफिक नेम है होलोट्रेकिया कंसनगुनिया। ये तो इंटरनेशनल पेस्ट क्या है, लोकस्ट है। अब नेक्स्ट क्या है हमारा question, Phyllonectes citrella is commonly known as, जो आपका फाइलोनिस्टिक साइट्रेला है वो आमतौर पर जाना जाता है, किस रूप में जाना जाता है, तना भेदक है, तना छेदक है, स्टेम बोरर है, कि रूट ईटर है, जड़ खाता है, लीफ माइनर है, कि डिफोलिएटर है। अब ये जब आप पेस्ट पढ़ेंगे तब ये आप बता पाएंगे कि इसमें से कौन सा सही है। तो इसका आगे जो सही ऑप्शन है वो सी नंबर, सी नंबर इसका सही ऑप्शन है। लीफ माइनर है, फाइलोनिस्टिक साइट्रेला साइट्रस का लीफ माइनर है। अब आप जैसे लीफ माइनर इसका फाइलोनिस्टिक साइट्रेला है, ऐसे ही ग्राउंड नट लीफ माइनर में उसका है एप्रोमिया मोदिसेला, उसका साइंटिफिक नेम दूसरा है और इसका साइंटिफिक नेम दूसरा है। तो आप जब बहुत ध्यान से पढ़ेंगे तभी आप बता पाएंगे, ऑप्शन को सही लगा पाएंगे।
अब ये अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, which symptom is shown in paddy by feeding of Sarcophaga incertulas. हमने आपको राइस क्रॉप पढ़ाई थी, उसी से क्वेश्चन पूछा गया ये कि सरकोफेगा इंसर्टुलस द्वारा धान को खाने पर लक्षण दिखाई देता है। कौन सा लक्षण दिखाई देता है? कैसा? हॉपर बर्न दिखाई देता है कि व्हाइट ईयर दिखाई देता है कि विल्टिंग दिखाई देता है कि डिफोलिएशन दिखाई देता है? तो ये आपको बताना रहेगा ऑप्शन कि कौन सा लक्षण दिखाई देता है। तो व्हाइट ईयर हमने आपको पहले बताया था कैसा दिखाई देता है, dead heart and white ear इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। हॉपर बर्न हॉपर के द्वारा होता है, विल्टिंग ग्रब या दीमक के द्वारा होता है, टर्माइट के द्वारा, और डिफोलिएशन जो आपके कटवार्म होते हैं उनके द्वारा होता है। तो इसका सही करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? व्हाइट ईयर। फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, एथ-, Athrigona soccata is commonly known as. ये जो एथ्रिगोना सोकाटा ये एक का साइंटिफिक नेम है, ये आपको बताना रहेगा कि किसका साइंटिफिक नेम है और किस फसल का है। तो अब इसमें देखिए सूट फ्लाई है कि पॉट बोरर है कि कट वार्म है कि आर्मी वार्म है। तो पहला ऑप्शन आपका क्या है? सूट फ्लाई, दूसरा पॉट बोरर है, तीसरा कट वार्म है और चौथा आर्मी वार्म है। तो एथ्रिगोना सोकाटा आपका क्या है? ये सूट फ्लाई, इसका करेक्ट ऑप्शन क्या है? सूट फ्लाई है, जो कि सोरघम क्रॉप में लगता है। किस क्रॉप में? अब आप देखिए इससे रिलेटेड एक आपको नया क्वेश्चन मिल गया कि अगर जो पूछ दिया जाए कि किस क्रॉप में लगता है तो आप बता देंगे सोरघम। तो ये हो गया आपका ये क्वेश्चन। अगला, which antennal segment consist the Johnston organ. Antenna के किस खंड पर जॉन्स्टन आर्गन पाया जाता है? तो एंटीना के तीन खंड होते हैं। कितने खंड होते हैं? थ्री सेगमेंट होते हैं। पहला होता है स्कैब, दूसरा होता है पेडिसल और तीसरा होता है आपका फ्लैजिलम। तो एंटीना जो है वो किस खंड पर, अब हमने आपको क्या बताया, तीन खंड होते हैं, ठीक है। अब इसमें ऑप्शन कितने दिए हैं ये देखिए, थर्ड दिया है पहला नंबर, दूसरा क्या दिया सेक-, सेकंड, सी फोर्थ और डी क्या दिया फिफ्थ। अब देखिए जब तीन खंड होते हैं, इसके थ्री सेगमेंटेड होते हैं, तो चौथा और पांचवा जो है, ये चार और पांच तो हो नहीं सकता इसके, क्योंकि चार पांच खंड ही नहीं है। तो आपको बताना है कौन से बचे, पहला और दूसरा।
तो आपका इसमें दूसरा ऑप्शन एकदम करेक्ट है। दूसरे खंड पर जॉन्स्टन आर्गन पेडिसिल में प्रेजेंट होते हैं। अगर जो आपका नाम भी दे दिया जाए तो आप बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा। पेडिसिल इसका पहला खंड है जो बेस में होता है, फिर दूसरा खंड सेकेंड सेगमेंट उसका पेडिसिल कहलाता है, जिसमें जॉन्स्टन आर्गन प्रेजेंट होते हैं। फिर क्या है, bipectinate type of antenna found in, जो आपकी बाइपेक्टिनेट टाइप एंटीना, जैसे एंटीना बहुत प्रकार की होती हैं, तो उसी में पूछा है कि पेक्टिनेट, बाइपेक्टिनेट, फिलीफॉर्म, मोनलीफॉर्म, इस तरीके की एंटीना होती हैं। इसमें पूछा गया कि bipectinate type antenna found in, तो किस कीड़े में बाइपेक्टिनेट एंटीना पाई जाती है। तो पहला है ग्रास हॉपर, दूसरा है मॉथ, तीसरा है हनी बी और चौथा है मिलीबग। तो आपको यह बताना रहेगा। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है आपका moth, silk worm moth. Moth में क्या है कि ये बाइपेक्टिनेट टाइप एंटीना प्रेजेंट होती है। ग्रास हॉपर में आपके फिलीफॉर्म एंटीना होती है। कौन सी एंटीना होती है? फिलीफॉर्म। अब इसी से देखिए आपको तीन या चार क्वेश्चन मिल जाएँगे। हनी बी में आपकी जेनिकुलेट टाइप एंटीना पाई जाती है, आंट और हनी बी में जेनिकुलेट पाई जाती है, लेकिन दीमक में क्या है, मोनलीफॉर्म एंटीना होती है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? मोथ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Grasserie disease in silkworm is caused by. ये देखो हमने आपको एक वीडियो हमने आप डाला था डिजीज ऑफ सिल्कवर्म, उसमें हमने आपको डिजीज जो सिल्कवर्म की जितनी भी डिजीज हैं उनके बारे में सबको बताया था। अगर जो आपको पता हो, वो लेक्चर आपने देखा, वो वीडियो देखा होगा तो आप तुरंत ऑप्शन इसका बता सकते हैं। तो grasserie disease of silkworm, तो ये डिजीज इसका करेक्ट ऑप्शन है वायरस। किसके कारण होती है ये? वायरस के कारण होती है। फंगस के कारण कौन सी डिजीज है सिल्कवर्म में? ये तो आपका हो गया ग्रेसरी डिजीज। फिर आप अगर जो यहीं पर आपको हम बता रहे हैं कि फंगस के कारण होती है मस्कार्डिन, और बैक्टीरियल डिजीज जो होती है बैक्टीरिया के कारण वो होती है फ्लैचरी डिजीज। ये है ग्रेसरी, वो है बैक्टीरिया के द्वारा, वो है फ्लैचरी, और निमेटोड के द्वारा होती है पेब्राइन डिजीज। पेब्राइन डिजीज जो है वो निमेटोड के द्वारा होती है। तो आप ये सारे ऑप्शन इनके ध्यान रखेंगे। इसका करेक्ट ऑप्शन क्या है? वायरस। अब आप देखिए next question, BT cotton was release for commercial cultivation in India in year.
बीटी कपास को व्यावसायिक खेती के लिए भारत में किस वर्ष लागू किया गया? अब ये पूछ रहा है कि बीटी कपास को भारत में कमर्शियल के लिए कब लागू किया गया, कमर्शियल कल्टीवेशन के लिए कब लागू किया गया? तो इसका करेक्ट ऑप्शन आपका क्या है? बी नंबर 2002 में कमर्शियल कल्टीवेशन के लिए लागू किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? Head louse belong to which of the following insect order. जो आपका एक हेड लॉस, सिर का जो जूं है, पेडिकुलस ह्यूमनस कैप्टिस जिसका साइंटिफिक नेम है, वो किस ऑर्डर से बिलोंग करता है, ये आपसे पूछा गया है। तो आपको बताना है कि ये किस ऑर्डर से बिलोंग करता है। इसका करेक्ट ऑप्शन होगा आपका साइफन कुलाटा, ये साइफन कुलाटा होगा। अब बाकी ये जो ऑर्डर दिए हैं सोकोपेटेरा, थाइसेनोपेटेरा, माइलोफेगा, अब इनमें देखिए कौन कौन से आते हैं। इसमें तो साइफन कुलाटम तो हेड लॉस हो गया, जो शरीर का जू है उसका ऑर्डर क्या है, थैस, ये साइफन कुलाटा। अब थाइसेनोपेटेरा में आती है थ्रिप्स, क्या आती है, थ्रिप्स आती है। सोकोपेटेरा में आपका आता है बुक लाइस, बुक लाइस। माइलोफेगा में आपका आता है बर्ड लाइस। तो ये हो गए। Larva of house fly is called, घरेलू मक्खी के लार्वा को घरेलू मक्खी के लार्वा कहलाते हैं या क्या कहते हैं घरेलू मक्खी के लार्वा को? तो ये है मेटामॉर्फोसिस। क्या है? मेटामॉर्फोसिस है। तो आपको बताना है कि किसके लार्वा को क्या कहते हैं। तो पहले घरेलू मक्खी के लार्वा को हम मैगट कहते हैं। क्या कहते हैं? मैगट। अब बाकी जो ऑप्शन है वो है निम्फ, ग्रब, कैटरपिलर। तो कैटरपिलर है वो किसके लार्वा को कहते हैं? वो है लेपिडोपेटेरा के लार्वा को कैटरपिलर कहते हैं। जो आपका कोलियोपेटेरा ऑर्डर है उसके लार्वा को ग्रब कहते हैं, और जो हेमीपेटेरा हैं उनमें उनके जो इमेच्योर स्टेज होती है उसको निम्फ बोलते हैं। तो इसका तो करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? मैगट होगा। ठीक।
अब इसमें आपको बताना है which of the following aphid of legume crop, निम्नलिखित में से कौन सा दलहनी फसलों का माहू है। तो ये जितने भी दिए गए ये सारे माहू हैं, ये सभी एफिड हैं, लेकिन आपको ये बताना होगा कि कौन सा लेग्यूम क्रॉप में एफिड लगता है। ऐसे क्वेश्चन आपके डीएचओ और एफओ के मेंस एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं और BHU के एमएससी एंट्रेंस एग्जाम में और JRF लेवल में ऐसे क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं। आपको एक या दो एफिड पता होंगे, लेकिन अब ये देखिए अगर जो पूछ दिया जाए लेग्यूम में कौन सा एफिड है, तो आप देखिए इसका ऑप्शन क्या सही होगा, एफिस क्रैकीवोरा। ये आपका ऑप्शन एकदम करेक्ट है, लेग्यूम में यही एफिस क्रैकीवोरा लगता है। रोपालोसिफम ये एफिड आपका किसमें लगता है, वीट में लगता है, जो आपका पहला ऑप्शन है वो रोपालोसिफम वीट में लगता है। माइजेस पर्सिका वेजिटेबल में लगता है, जो आपकी सब्जियाँ हैं। और लिफाफिस, लिफाफिस इरिसमी ये एफिड जो है मस्टर्ड क्रॉप में लगता है। हमने आपको मस्टर्ड क्रॉप का वीडियो बताया है, तो ये एफिड किसमें लगता है, मस्टर्ड में। लेकिन लेग्यूम, लेग्यूम क्रॉप में दलहनी फसल में कौन सा एफिड है, Crecivora. Which insect of mango has quarantine important. अब देखिए क्वारंटाइन इंपोर्टेंट के लिए कौन, मैंगो का कौन सा इंसेक्ट है, तो ये क्वारंटाइन इंपोर्टेंट के लिए, लेकिन ये क्वेश्चन ही बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कैसे, ये कई बार पूछा गया है, ये जितने भी 25 क्वेश्चन हैं कहीं ना कहीं ये पूछे गए क्वेश्चन हैं। तो आप बताइए फ्रूट फ्लाई इसका पहला ऑप्शन है, दूसरा है mealybug, hopper, none of these. तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, फ्रूट फ्लाई। ये फ्रूट फ्लाई है, लेकिन नट वीविल भी क्वारंटाइन इंपॉर्टेंट है। आम का कौन सा कीट क्वारंटाइन के प्रति महत्वपूर्ण है, तो फ्रूट फ्लाई और स्टोन वीविल वो दोनों है, लेकिन इसमें सिर्फ फ्रूट फ्लाई है तो फ्रूट फ्लाई ऑप्शन सही होगा। ये है आपका अगला question, pest which attack in field and storage of pulses. जो ये हमारा क्वेश्चन है ये क्या कह रहा है, दलहनों के खेत और भंडारण में हमला करने वाला कीट है बोथ, जो क्रॉप में भी लगता हो, दलहन में, पल्स में, और जब क्रॉप कट के हार्वेस्ट होके आ जाए उसके बाद स्टोर की जाए उसमें भी कॉज करता हो, तो वो कौन सा कीट है।
तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? पहला ऑप्शन क्या है? कैलासोब्रूचस चाइनेंसिस, बी नंबर है साइलस फॉर्मिस, सी नंबर है सिटोफिलिस ओराइजी, डी नंबर है ए एंड बी बोथ और ई नंबर है नॉन ऑफ दीज। तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा आपका ए नंबर, कैलासोब्रूचस चाइनेंसिस, पल्स बीटल ये है। साइलस फॉर्मिस ये स्वीट बीबल है, सिटोफिलस ओराइजी ये राइस का है, तो कैलासोब्रूचस चाइनेंसिस क्या है? ये पल्स का है और ये फील्ड और स्टोरेज दोनों में कॉज करता है। Next, number of segment found in insect head. Insect head में कितने खंड पाए जाते हैं? तो कीट के शीर्ष में पाए जाने वाले खंडों की संख्या चार, छह, पांच, सात। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है छह, सिक्स सेगमेंट हेड में पाए जाते हैं। तो ये थे हमारे 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ENTOMOLOGY के, जो कि एग्रीकल्चर में बहुत पूछे जाते हैं। बाकी मिलेंगे हम नेक्स्ट लेक्चर में, नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.